फाइनली दोस्तों, आप लोग के समक्ष में BA second semester hindi का पूरा का पूरा model paper question paper लेके आ चुका हूँ। यदि इसकी हम बात करें तो जिन विद्यार्थियों या फिर जिन यूनिवर्सिटी में जो है रिटर्न का एग्जाम होगा, लिखित की परीक्षा होगी, ये model paper question paper उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा, इसलिए सभी यूनिवर्सिटी वाले बच्चे देखेंगे। यदि इसके हम प्रश्नों की बात करें, आपका BA first year तो है लेकिन second semester है, आपका hindi का पूरा पूरा मॉडल क्वेश्चन पेपर है। यदि इसके हम पेपर की नेम की बात कर ले तो karyalayi hindi aur computer इस पेपर में आपको पढ़ना पड़ेगा। इसी के अंतर्गत आज हम जो है model paper के माध्यम से हम चर्चा करेंगे कि पेपर आपका कैसा आता है, ठीक है। इसी के माध्यम से आपको पता चलेगा प्रश्न आपके कौन कौन से इंपॉर्टेंट है, सब कुछ मैं डिटेल में बताऊंगा। और साथ में जो विद्यार्थी जिन पर फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब करेंगे, क्योंकि मैं इस चैनल पर BA BSc के ऑल एग्जाम सेमेस्टर के एग्जाम की तैयारी कराता हूँ, जिसकी मदद से अपने एग्जाम आप अच्छे मार्क्स ऑब्टेन कर सकते हैं। यदि हम इस पेपर की बात करें तो इसका जो है दो घंटे करने का समय मिलता है और पचहत्तर नंबर आपका पूरा का पूरा प्रश्न पत्र रहेगा, जैसा आपने फर्स्ट सेमेस्टर में आपने एग्जाम दिया होगा। पेपर आपका तीन खंडों में आपका विभक्त रहेगा। पेपर में आपको पढ़ना क्या है, karyalayi hindi के बारे में पढ़ना और computer के बारे में पढ़ना है, ठीक है। यदि इसके हम पूरे model paper की बात करें तो पेपर तीन खंडों में आपका विभक्त है। सबसे पहले मैं खंड आ के प्रश्नों की चर्चा करूंगा। ये जो पेपर है बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा, क्योंकि इसमें से काफ़ी प्रश्न देखा जाए तो एक हिसाब से ये कुछ यूनिवर्सिटी में जो है एमसीक्यू का पेपर होता है, कुछ यूनिवर्सिटी में जो है रिटन का एग्जाम होता है। बहुत सारे यूनिवर्सिटी जैसा कि आपका रज्जू भैया यूनिवर्सिटी होगी, आपका वीपीएसयू होगी, आपकी आरएमएलयू होगी, सीसीएसयू हो सकता है, उसमें भी होता हो। बहुत सारे यूनिवर्सिटी हैं जो है जिसमें जो है रिटन की ही परीक्षा होती है, इसलिए सभी यूनिवर्सिटी के लिए महत्वपूर्ण साबित हो गया पूरा का पूरा क्वेश्चन model paper. इसके हम प्रश्नों की बात कर ले तो karyalayi hindi होता है क्या है, जिससे कि आपका पेपर का नाम ही आपका karyalayi hindi aur computer है। तो karyalayi hindi क्या होता है, इसकी डिफिनेशन आपको कंपलसरी तैयार ही करना है। इसका उद्देश्य क्या होता है, इसके आयम्स क्या होते हैं, ये भी आपको तैयार कर लेना काफ़ी महत्वपूर्ण है प्रश्न। जी आज की क्लास में जो हम केवल model paper ही डिस्कस कर रहे हैं, एग्जाम से पहले पहले मैं important questions answer का भी वीडियो मैं प्रोवाइड कर दूंगा, जिसकी मदद से आप बिना सिलेबस या फिर बिना आप नोट्स खरीदे भी आप आसानी से यहां से अच्छे नंबर जो है प्राप्त कर सकते हो मेरे द्वारा बताए important questions answer की वीडियो से भी। यदि इसके हम दूसरे प्रश्न की बात करें तो पदनाम क्या है, पदनाम किसे कहते हैं, इसका क्या आशय है, इसके बारे में भी आपको तैयार कर लेना काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है, काफ़ी यूनिवर्सिटी में पिछले साल रिपीट भी हुआ बहुत सारी यूनिवर्सिटी में। अगला क्वेश्चन भी आपका दिया होगा कि अर्ध सरकारी पत्र क्या होता है, सरकारी पत्र किसे कहते हैं और अर्ध सरकारी पत्र, ये दोनों तो कंपलसरी क्वेश्चन आपको तैयार ही करना है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अर्ध सरकारी पत्र किसे कहते हैं, वो एकदम मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है आपका। अगला क्वेश्चन आपका टिप्पण क्या होता है, टिप्पण की आपको तैयार कर लेना है। टिप्पण एक होता है, होता है टिप्पण लेखन, ये दोनों के बारे में आपको तैयार करना है। इसकी जो है कैरेक्टरिस्टिक्स क्या है, इसकी विशेषता भी आपको देख लेना है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न भी आपका है। अगला क्वेश्चन आपका दिया कि प्रारूप क्या होता है, प्रारूप, ठीक है, इसके बारे में भी आपको तैयार करना है, काफ़ी बार ये भी प्रश्न रिपीट हुआ पिछले साल। अगला क्वेश्चन आपका दिया कि संक्षेपण से आप क्या समझते हैं, संक्षेपण भी महत्वपूर्ण प्रश्न है। या जितने भी प्रश्न हैं यदि आपके पास सिलेबस वगैरह अवेलेबल है तो इन प्रश्नों को लगा लीजिए, ठीक, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इतने प्रश्न तो आपको कंपलसरी तैयार करके ही अपना एग्जाम देने जाना है, जब भी अपना एग्जाम हो आपका।
अगला क्वेश्चन फिर आपका दिया कि computer का जनक किसे कहा जाता है भैया? तो चार्ल्स बेबेज को कहा जाता है मेरे हिसाब से। बहुत ही ईजी पेपर आएगा, बहुत ही देखा जाए फर्स्ट सेमेस्टर से सेकेंड सेमेस्टर का पेपर बहुत ही ईजी आता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन दिया कि सुपर computer से आप क्या समझते हैं, सुपर computer क्या होता है, इससे आप क्या समझते हैं, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न भी आपका है। पीपीटी क्या होता है, पीपीटी के बारे में आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। साहित्यिक शोध के प्रमुख उद्देश्य क्या है, साहित्यिक शोध की आपको डिफिनेशन तैयार करना है, इसके जो आयाम्स होते हैं प्रमुख मेन जो होते हैं ये भी आपको तैयार कर लेना है। ये इतने प्रश्न आपके थे सेक्शन ए के। यदि सेक्शन बी की प्रश्नों की बात कर ले तो इसमें जो है टोटल आठ प्रश्न पूछे जाएंगे, लेकिन चार प्रश्नों को आपको उत्तर देना रहेगा। इसमें आप आठों प्रश्न लगा लीजिए, इससे बाहर पेपर आएगा नहीं, इस बात की मैं गारंटी देता हूँ। काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न सभी के सभी। इसका जो पहला प्रश्न दिया हुआ कि सामान्य hindi तथा karyalayi hindi में क्या अंतर होता है। अब भैया karyalayi hindi की डिफिनेशन मैंने पहले ही बोला था कि इसकी डिफिनेशन आपको कंपलसरी तैयारी करना है। तो सामान्य hindi यानी जनरल hindi क्या होता है और karyalayi hindi, इन दोनों के बीच में आपको अंतर जो होता है, जो डिफरेंट होता है, देख लेना है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन फिर इसमें आपका दो नंबर दिया हुआ है सेक्शन बी में कि वर्तमान समय में जो है पारिभाषिक शब्दावली की क्या उपयोगिता है, इसके बारे में आपको देख लेना है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न भी आपका है। फिर तीन नंबर क्वेश्चन आपका दिया कि एक अच्छे पत्र की विशेषता क्या होता है, एक अच्छे पत्र की विशेषता क्या होता है, इसके बारे में आपको देख लेना है। फिर अगला क्वेश्चन आपका दिया कि वर्तमान में जो है विज्ञापन से आप क्या समझते हैं, तो विज्ञापन, विज्ञापन की तो आपको डिफिनेशन आपको कंपलसरी तैयार ही करना है, काफ़ी महत्वपूर्ण प्रश्न। एडवर्टाइजमेंट जो होता है आपका, विज्ञापन तो हो, जो होता है आपका, चाहे आप मोबाइल टीवी कोई भी चीज़ देख रहे हो, आप यूट्यूब भी चलाते होंगे, उसमें जो प्रचार आता है उसी को एडवर्टाइजमेंट या विज्ञापन कहते हैं। इससे आप क्या समझते हैं, इसका क्या महत्व होता है, ये भी आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपका देखो कि पल्लवन, पल्लवन से क्या आशा है, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है पल्लवन का, बिल्कुल इसको तैयार कर लेना है, खासकर हंड्रेड परसेंट आपको प्रश्न अपने एग्जाम में देखने को मिलेगा। पल्लवन का क्या आशय है, इसका आशय स्पष्ट करते हुए इसकी परिभाषा, बिल्कुल बहुत ही हाई लेवल का क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आपका छह नंबर दिया कि computer में जो है hindi के भविष्य का क्या उल्लेख है, ये भी आपको देख लेना है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन आपका सात नंबर दिया कि hindi के जो है विकास में इंटरनेट की क्या भूमिका है, इसके बारे में भी आपको देख लेना है, काफी महत्वपूर्ण भी आपका क्वेश्चन है। फिर अगला क्वेश्चन आपका इसमें दिया हुआ आठ नंबर कि भारत में ई शिक्षण, भारत में ई शिक्षण की क्या स्थिति है, ई शिक्षण के बारे में आपको तैयार कर लेना है, ठीक है। भारत में ई शिक्षण की क्या स्थिति है, इसके बारे में आपको देख लेना है, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न भी आपका है। फिर यहाँ से आपका सेक्शन सी आपका शुरू हो गया, यानी खंड सा। इसके हम प्रश्नों की बात करें तो दो ही प्रश्न इसमें आपको करना रहेगा, पर जो उत्तर आपको देना रहेगा इसमें आपको पाँच सौ वर्डों तक आपको इसका उत्तर देना रहेगा। इसके हम पहले प्रश्न की बात कर ले तो कार्यालय, karyalayi hindi होता क्या है, तो भैया पेपर का आपका नाम ही है, इस पेपर के नेम से रिलेटेड आपको तीस से चालीस नंबर इसी से रिलेटेड आपके प्रश्न पूछे जाएंगे। मान लो दस नंबर के यहाँ से प्रश्न इसमें आपका पूछा गया है, karyalayi hindi से रिलेटेड अंतर क्या होता है, काफ़ी प्रश्न रिपीट हुए, वही दोहरा यानी देखा जाए तो उसी से रिलेटेड।
तो एक हिसाब से देखा जाए तो karyalayi hindi की डिफिनेशन आपको कंपलसरी तैयार ही होना चाहिए। इसके उद्देश्य क्या होते हैं, इसके स्वरूप क्या है, ये सभी के बारे में आपको विस्तार से तैयार कर लेना है। लॉन्ग का एक आपको कंपलसरी तैयार ही करना है, ठीक है। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला क्वेश्चन आपका दिया कि सरकारी पत्र किसे कहते हैं, काफी महत्वपूर्ण प्रश्न, इसको भी खासकर तैयार करना है, इस बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। सरकारी पत्र किसे कहते हैं, इसकी क्या विशेषता होती है, विशेषताओं का उल्लेख करते हुए इसके प्रारूप का भी आपको विस्तृत में आपको व्याख्या करना रहेगा, स्थिति के आपको वर्णन करना रहेगा। बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। या आप दोनों प्रश्न आप अभी से टिक लगा लीजिए, दोनों प्रश्नों की मैं गारंटी लेता हूँ हंड्रेड परसेंट आपको अपने एग्जाम में देखने को मिलेगा सरकारी पत्र, ठीक है। और पल्लवन वाला भी क्वेश्चन जो था वो भी बिल्कुल देखने को मिलेगा। इस पेपर के जितने भी प्रश्न हैं इतने लगा लीजिए आप, चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी अपना कोर्स करो, इतने प्रश्नों की तरफ तैयार करके चले जाते हो तो एक भी प्रश्न आपका छूटेगा नहीं, आप चाहे जिस भी यूनिवर्सिटी अपना कोर्स कर रहे हो। यदि इसके अगले क्वेश्चन की हम बात करें तीन नंबर, तो यूनिकोड तकनीक का परिचय देते हुए आपको विभिन्न यूनिकोड फंटों का आपको सविस्तार आपको प्रकाश डालना है। यूनिकोड तकनीक क्या होता है भैया, इसके बारे में आपको तैयार कर लेना, काफ़ी रिपीट हुआ प्रश्न भी आपका। लास्ट में भी एक आपका प्रश्न दिया कि जो है हिंदी भाषा के जो है विस्तार में सोशल मीडिया की भूमिका को आपको जो है रेखांकित करना है, वर्णन करना है। पूरा का पूरा मैंने model paper question paper मैंने आपको दिखा दिया, ऐसे ही प्रश्न आपके बनेंगे, बहुत ही महत्वपूर्ण साबित होगा सभी यूनिवर्सिटी के लिए। अभी से यदि आपके पास सिलेबस अवेलेबल है तो टिक लगा लीजिए, अभी से तैयारी को स्टार्ट कर दीजिए, तभी आप अपने एग्जाम में 95% आसानी से क्लियर कर सकते हो। वीडियो को दोस्तों पर भी शेयर कर देना। इसके मैंने जो है ऑलरेडी इसकी जो मैंने प्लेलिस्ट क्रिएट कर दी है, BA second semester करके आपको मिल जाएगी प्लेलिस्ट, उसमें अन्य वीडियो भी आपको मिल जाएंगे। आप प्लेलिस्ट में जाकर एक बार जरूर देख लेना कौन कौन से अपना कोर्स ले रखे हो, सभी ऑल सब्जेक्ट का मैंने ऑलरेडी प्रोवाइड कर रखा है। model paper important question answer का वीडियो आप दोनों से तैयार करके अपने एग्जाम में नाइन्टी प्लस परसेंट आसानी से क्लियर कर सकते हो। मिलता हूँ वीडियो के लिए, तब तक सभी को thank you watching this video.